Welcome to GK GS with Manish sir. साथियों, आज का हमारा टॉपिक है उत्तर भारत का सबसे बड़ा राज्य उत्तर प्रदेश के बारे में। तो आज का हमारा टॉपिक है उत्तर प्रदेश, और उत्तर प्रदेश से आपके एग्जाम में जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न बनेंगे वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इससे पहले मैंने बताया था पश्चिम भारत का सबसे छोटा राज्य गुजरात के बारे में, तो आज हमारा टॉपिक है उत्तर प्रदेश। तो साथियों, उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? लखनऊ है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? योगी आदित्यनाथ है। उत्तर प्रदेश के गवर्नर कौन है? तो आनंदीबेन पटेल है उत्तर प्रदेश के गवर्नर। साथियों, ये मैप दिख रहा होगा साथियों, ये मैप में ये जो है आपका यही है उत्तर प्रदेश। साथियों, ये जो आपका है मैप में ये क्या है? तो उत्तर प्रदेश है। देखो उत्तर प्रदेश में यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, ये यही है सोनभद्र जिला जो चार राज्यों से लगा हुआ है। तो सोनभद्र जिला जो आपका है वो कौन कौन से राज्यों से लगा हुआ है? तो मैंने अभी क्या बोला, चार राज्य से लगा हुआ है सोनभद्र जिला। किससे? तो देखो ये है मध्य प्रदेश, ये है छत्तीसगढ़, ये है झारखंड और ये है बिहार, यानी कि चार जिलों से सोनभद्र जिला लगा हुआ है और भारत का एकमात्र ऐसा जिला है जो चार राज्यों से लगा हुआ है। साथियों, कई बार पूछा गया है कि सोनभद्र जिला निम्नलिखित में किस राज्य से नहीं लगा हुआ है, तो देख लो मैप में यही है सोनभद्र जिला, किसके किससे लगा हुआ है? तो मध्य प्रदेश से लगा हुआ है, छत्तीसगढ़ से लगा हुआ है, झारखंड से लगा हुआ है, बिहार से लगा हुआ है। साथियों, अब आगे देखते हैं, यहाँ पे राज्यसभा सीट कितना है? इकतीस है। लोकसभा सीट कितना है? अस्सी है। डिस्ट्रिक्ट कितने हैं? सेवेंटी फाइव है। उत्तर प्रदेश में डिस्ट्रिक्ट साथियों कितने हैं? सेवेंटी फाइव है। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक राज्यसभा सीट है, सर्वाधिक लोकसभा सीट है, सर्वाधिक डिस्ट्रिक्ट है, सर्वाधिक विधानसभा सीट है और सर्वाधिक विधान परिषद सीट जो आपका है ये उत्तर प्रदेश में है। अब विधानसभा सीट कितना है उत्तर प्रदेश? चार सौ तीन है। विधान परिषद कितना है? तो हंड्रेड है विधान परिषद उत्तर प्रदेश में। अब विधान परिषद वाले राज्य कौन कौन से हैं तो वो देखते हैं घटते क्रम में। तो विधान परिषद वाले राज्य जो आपके हैं सबसे अधिक सीट जो है वो उत्तर प्रदेश में है, कितना है? सौ है। महाराष्ट्र में कितना है? सेवेंटी एट है। बिहार में कितना है? सेवेंटी फाइव है। कर्नाटक में विधान परिषद कितना है? सेवेंटी फाइव है। आंध्र प्रदेश में विधान परिषद कितना है? पचास है। और तेलंगाना में कितना है? तो चालीस है विधान परिषद साथियों। तो विधान परिषद वाले राज्य कितने हैं? तो one two three four five six, यानी कि छह राज्यों में साथियों विधान परिषद है। उत्तर प्रदेश में सौ, महाराष्ट्र में अठहत्तर, बिहार और कर्नाटक में पचहत्तर, आंध्र प्रदेश में पचास और तेलंगाना में चालीस है। अब यूपी के नेशनल पार्क को देखते हैं तो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान उत्तर प्रदेश में है, हस्तिनापुर वन्यजीव अभ्यारण्य जो आपका है ये यूपी में है, रानीपुर बाघ रिजर्व ये उत्तर प्रदेश में बाघ रिजर्व है और यह भारत का तिरपनवा बाघ रिजर्व है। कितने नंबर का है? तो भारत का तिरपनवा बाघ रिजर्व जो आपका है ये रानीपुर बाघ रिजर्व है जो उत्तर प्रदेश में है। चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य यूपी में है, सुर सरोवर वन्यजीव अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश में है, वखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश में है, पीलीभीत राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो उत्तर प्रदेश में है, अमानगढ़ बाघ रिजर्व उत्तर प्रदेश में है और लाख बहोसी अभ्यारण्य या लाख बहोसी पक्षी अभ्यारण्य जो है ये उत्तर प्रदेश के कन्नौज में है साथियों। और कन्नौज किस रिवर के किनारे है? तो कन्नौज है गंगा रिवर के किनारे साथियों। अब राम गंगा रिवर।
साथियों, रामगंगा रिवर के रामगंगा रिवर जो आपका साथियों है, यहाँ पे रामगंगा परियोजना स्थित है। रामगंगा नदी, राम गंगा परियोजना किस नदी पर है? तो रामगंगा नदी पर है। और रामगंगा नदी निकलती कहाँ से है? तो ये उत्तराखंड के नैनीताल झील से निकलती है और उत्तर प्रदेश के कन्नौज में गंगा रिवर से आकर के मिल जाती है। और कन्नौज का उपनाम है खुशबुओं का शहर। क्या नाम है? तो कन्नौज का उपनाम है खुशबुओं का शहर और कन्नौज है गंगा रिवर के किनारे। साथियों, रिहंद परियोजना रिहंद नदी पर है। शारदा परियोजना शारदा और गोमती नदी पर स्थित है। भारतीय चीनी तकनीकी संस्थान कहाँ है? तो कानपुर में है। कहाँ पर है भारतीय चीनी तकनीकी संस्थान? तो कानपुर में है। भारतीय दलहन शोध संस्थान कहाँ है? तो ये कानपुर में है भारतीय दलहन शोध संस्थान। औद्योगिक विश्व विज्ञान अनुसंधान केंद्र कहाँ है? तो लखनऊ में है। और साथियों, लखनऊ किस नदी के किनारे है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। एक बार फिर से नेशनल पार्क को रिवीजन करते हैं। तो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान उत्तर प्रदेश में है। हस्तिनापुर बाघ वन्य जीव अभ्यारण्य यूपी में है। रानीपुर बाघ बाघ अभ्यारण्य, चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य, सुर सरोवर वन्य जीव अभ्यारण्य, बखीरा वन्य जीव अभ्यारण्य, पीलीभीत राष्ट्रीय उद्यान, अमानगढ़ बाघ रिजर्व, लाख बहोसी अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश में है। रामगंगा परियोजना रामगंगा नदी पर है और यूपी में है। रिहंद परियोजना रिहंद नदी पर है। शारदा परियोजना शारदा और गोमती नदी पर है। भारतीय चीनी तकनीकी संस्थान कानपुर में स्थित है। भारतीय दलहन शोध संस्थान कहाँ है? तो कानपुर में है भारतीय दलहन शोध संस्थान। औद्योगिक विश्व विज्ञान अनुसंधान केंद्र कहाँ है? तो लखनऊ में है औद्योगिक विश्व विज्ञान अनुसंधान केंद्र। साथियों, राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा बोलते हैं कानपुर को। कानपुर यूपी में है, जिसे बोलते हैं राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा। नवाबों का शहर के नाम से जानते हैं लखनऊ को। उत्तर भारत का मानचेस्टर का उपनाम किसका है? तो कानपुर का उपनाम है उत्तर भारत का मानचेस्टर। साथियों, मैंने बताया था पिछले क्लास में आपको कि भारत का मानचेस्टर से किस शहर को जानते हैं, तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको कि भारत का मानचेस्टर किसे कहते हैं और दक्षिण भारत का मानचेस्टर किसे कहते हैं। केंद्रीय औद्योगिक अनुसंधान केंद्र कहाँ है? लखनऊ में है। केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान केंद्र कहाँ है? लखनऊ में है। बीरबल सहनी जीवाश्म विज्ञान संस्थान कहाँ है? तो ये भी लखनऊ में है। केंद्रीय औषधीय एवं सुगंधित पादप संस्थान कहाँ है? तो लखनऊ में है। केंद्रीय औषधि एवं सुगंधित पादप संस्थान। Small industries development bank of India अर्थात सिडबी का हेडक्वार्टर लखनऊ में है और इसकी स्थापना कई बार पूछा गया है। तो इसकी स्थापना हुई थी 2 अप्रैल 1990 को सिडबी की स्थापना हुई थी। साथियों, मैंने महाराष्ट्र पढ़ाया था तो बताया था नाबार्ड का हेडक्वार्टर जो है वो महाराष्ट्र में है, तो नाबार्ड की स्थापना कब हुई थी? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। और नाबार्ड का हेडक्वार्टर महाराष्ट्र के मुंबई में है। केंद्रीय आम शोध संस्थान लखनऊ में है।
उत्तरी मध्य रेलवे का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इलाहाबाद में है उत्तरी मध्य रेलवे का हेडक्वार्टर। और साथियों इलाहाबाद का नया नाम क्या हो गया है? तो प्रयागराज हो गया है इलाहाबाद का नया नाम साथियों। पूर्वोत्तर रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? तो गोरखपुर में है। डीजल लोकोमोटिव वर्क्स ये कहाँ पर है? तो वाराणसी में है डीजल लोकोमोटिव वर्क्स। और वाराणसी जो आपका है ये गंगा रिवर के किनारे है साथियों। चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा लखनऊ में है। लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा वाराणसी में है। और मैंने जस्ट बताया अभी वाराणसी किस नदी के किनारे है, तो वाराणसी गंगा नदी के किनारे है साथियों। साथियों बताना है कमेंट बॉक्स में आपको कि केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा किस शहर में स्थित है। इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको कि केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है। आगरा और मथुरा यमुना रिवर के किनारे है और दिल्ली भी आपका यमुना रिवर के किनारे है। कानपुर वाराणसी गंगा नदी के किनारे है। लखनऊ गोमती नदी के किनारे है। गोरखपुर राप्ती नदी के किनारे है। गोरखपुर किस नदी के किनारे है? तो गोरखपुर है राप्ती नदी के किनारे। पेठा नगरी के उपनाम से जानते हैं आगरा को। ध्यानचंद्र स्टेडियम लखनऊ में है। ग्रीन पार्क स्टेडियम कानपुर में है। Green park stadium. Uttar Pradesh Shivalik पर्वत श्रृंखला से घिरा हुआ है। किस पर्वत श्रृंखला से घिरा हुआ है? तो उत्तर प्रदेश शिवालिक पर्वत श्रृंखला से घिरा हुआ है और पेठा नगरी के उपनाम से जानते हैं आगरा को। गोरखपुर राप्ती नदी के किनारे है। उत्तर प्रदेश शिवालिक पर्वत श्रृंखला से घिरा हुआ है। रासलीला उत्तर प्रदेश का मुख्य लोक नृत्य है। साथियों साथियां ये किस राज्य का मुख्य लोक नृत्य है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। आगरा का किला, ताजमहल को 1983 में, फतेहपुर सीकरी को 1986 में यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया। कब? तो आगरा को और ताजमहल को 1983 में, फतेहपुर सीकरी को 1986 में यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया। साथियों मैंने आपको यूनेस्को के बारे में कई बार बताया है, तो आपको बताना है कमेंट बॉक्स में आपको कि यूनेस्को के बारे में आप क्या-क्या जानते हो। फुलहर झील कहाँ है? तो उत्तर प्रदेश में है। क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश जो है आपका वो भारत का चौथा सबसे बड़ा राज्य है, जबकि जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश भारत का सबसे बड़ा राज्य है। तो जब क्षेत्रफल की दृष्टि से यूपी चौथा है तो पहले स्थान पर कौन है? राजस्थान है। दूसरे स्थान पर कौन है? मध्य प्रदेश है। तीसरे स्थान पर कौन है? महाराष्ट्र है। चौथे स्थान पर कौन है? यूपी है। और पांचवें स्थान पर कौन है? तो गुजरात है। साथियों अगर मैं आपसे पूछूं कि निम्नलिखित में कौन सा राज्य क्षेत्रफल की दृष्टि सबसे बड़ा है, तो अगर राजस्थान ऑप्शन ना रहे तो क्या मारोगे आप? मध्य प्रदेश मारोगे। ठीक है, मध्य प्रदेश ना रहे तो क्या मारोगे? महाराष्ट्र मारोगे। ठीक है, इसलिए मैंने पांच बताया आपको कि क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश और गुजरात क्रमशः साथियों बड़े हैं। नाइनटीन एटीन फिफ्टी सेवन में जो क्रांति हुई थी उसमें कानपुर से भारतीय सेनापति नाना साहब एवं तात्या टोपे थे, जबकि ब्रिटिश सेनापति कौन थे? तो कैंपबेल थे। कौन थे? तो कैंपबेल थे ब्रिटिश सेनापति।
अठारह की क्रांति में लखनऊ से भारतीय सेनापति बेगम हजरत महल थे और ब्रिटिश सेनापति कौन थे? तो कैंपबेल थे ब्रिटिश सेनापति, यानी कि साथियों कानपुर और लखनऊ से कैंपबेल थे। अठारह सत्तावन की क्रांति जो हुई थी उसमें झांसी की रानी जो थी आपकी, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई थी झांसी से, और सेनापति कौन था? ब्रिटिश सेनापति, तो ह्यूरोज था ब्रिटिश सेनापति। साथियों जब बिहार में क्रांति हुई थी तो अठारह सत्तावन की क्रांति में बिहार से कौन थे और बिहार से ब्रिटिश सेनापति कौन थे? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। उत्तर प्रदेश का राष्ट्रीय पशु है बारहसिंघा। इमेज में आपको दिख रहा होगा यही है बारहसिंघा, उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प सा-, पशु साथियों। क्या? तो उत्तर प्रदेश का राज-, राजकीय पशु क्या है? तो राजकीय पशु है बारहसिंघा उत्तर प्रदेश का साथियों। और उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी क्या है? तो उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी है सारस अथवा क्रौच। क्या? तो सारस अथवा क्रौच जो है ये उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी है साथियों। आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु क्या है, तो क्या है इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको, मैंने भी जस्ट बताया। और उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प क्या है? तो पलाश है, ये इमेज में दिख रहा होगा आपको पलाश साथियों। और उत्तर प्रदेश का राजकीय वृक्ष क्या है? तो अशोक का वृक्ष जो है ये उत्तर प्रदेश का राजकीय वृक्ष है। उत्तर प्रदेश की सीमा लगती है हरियाणा से, झारखंड से, नेपाल से, बिहार से, राजस्थान से, मध्य प्रदेश से, छत्तीसगढ़ से और उत्तराखंड से उत्तर प्रदेश की सीमा लगती है। फिर से देखते हैं, हरियाणा से, झारखंड से, नेपाल से, बिहार से, राजस्थान से, मध्य प्रदेश से, छत्तीसगढ़ से, उत्तराखंड से और दिल्ली यूटी है, दिल्ली से भी साथियों यूपी की सीमा लगती है। तो जानकारी अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।